नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल में। और आज हम डिस्कस करेंगे मिक्सचर्स के बारे में। सो mixture क्या होते हैं और कंपोनेंट से कैसे ये अलग होते हैं और प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो शुरुआत करेंगे कि what is mixture. तो mixture are constituent by more than the one kind of the pure form of water या pure form of matters. Actually कहने का मतलब ये है कि आप जानते हो कि अलग अलग मैटर्स को अगर मिक्स कर दिया जाए, जैसे सिंपल चीज़ जैसे बालू को किसी मिट्टी के साथ मिक्स कर दीजिए तो वो भी एक तरह का mixture है। कहने का मतलब दो या दो से अधिक चीज़ों को, मैटर्स को अगर हम मिक्स करके कोई नया मैटर बनाते हैं, या कह सकते हो आपकी कोई जो भी ए, ए प्लस बी अगर मिलाया जाए तो जैसे सी बनता है, तो जो सी जो है वो जिस टाइप का सब्सटेंस क्रिएट करता है, ठीक है, उसको हम mixture कहते हैं। अब मान लीजिए एग्जांपल के लिए कि नमक जैसे है, उसको पानी में आप मिक्स करते हो, ठीक है, तो वो क्या हो गया कि नमक घुल जाता है, नमक दिखाई नहीं देता। लेकिन अगर उसे मैं मुझे हटाना है वहाँ से, तो वो भी सिंपल प्रोसेस है, उसको भी मैं हटा सकता हूँ। मैं क्या करूँगा कि इवेपोरेशन करा दूंगा, गर्म कर दूंगा पानी को, तो वो क्या होगा कि पानी उड़ जाएगा, ठीक है, और आपका नमक बच जाएगा, नीचे सेटलमेंट रहेगा। तो इस तरीके से mixture वो होता है जिसको फिजिकल तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। और जैसे A plus B equal to C बनाया था, तो सी से हम ए प्लस बी निकाल सकते हैं। ये तरीका होता है mixture को समझने का। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि what is a solution, मतलब solution क्या होता है। So homogeneous mixture of two or more substance को हम solution कहते हैं। हम कोई भी चीज़ mixture बना, अब देखिए कई तरह के solution हो, सब्सटेंस हो सकते हैं या मिक्सचर्स हो सकते हैं। mixture आपके जनरली होमोजीनियस, हेट्रोजीनियस हो सकता है। होमोजीनियस का मतलब कि दो अगर सेम तरह के वस्तुओं को मिलाई जाए तो उसको होमोजीनियस mixture कहते हैं। कहने का मतलब कि उनको आपने घोल दिया और पता ही नहीं चल रहा कि आपने कुछ घोला है, ठीक है। जैसे कि मैंने नमक और पानी का मिश्रण बताया, तो वो आपका होमोजीनियस mixture हो गया, क्योंकि वो मिल करके पता ही नहीं चल रहा है कि वो एक है या अलग अलग है। अगर मान लीजिए हेट्रोजीनियस mixture की बात करें तो हेट्रोजीनियस mixture होता है जिसमें आप देख के पहचान सकते हो या फिर फिजिकली तरीके से देख सकते हो कि हाँ यार इसमें दो चीज़ें मिली हैं। जैसे मैं बात करूँ बालू में अगर मिट्टी मिला दिया जाए तो उसमें ये साफ दिखता है कि कौन सी मिट्टी है कौन सी बालू है। अब जो होमोजीनियस mixture होता है उसमें दो या दो से अधिक सब्सटेंस दिखाई देते हैं। You come across various types of solution in your daily life. आप अपने डेली लाइफ में ढेर सारे सॉल्यूशंस को देखते हो। solution की परिभाषा बता दी। अब वो solution मैथ वाला solution नहीं है, ये solution जो है वो होमोजीनियस mixture, जब दो या दो से अधिक सब्सटेंस आपस में मिलते हैं उसको कहते हैं। अब जैसे कि लेमनेड सोडा हो गया, लेमनेड और सोडा वाटर ये मिक्स कर देते हैं तो ये भी एक तरह का mixture है, ठीक है, ये भी solution है, mixture तो है लेकिन होमोजीनियस हो गया। हमने क्या किया कि इसमें नींबू डाला, पानी डाला, तो उसमें क्या होता है कि वो मिक्स होकर के पता ही नहीं चलता कि कौन सा mixture है या क्या इसमें दो सब्सटेंस मिले हुए हैं क्या। तो इस तरीके से हम solution को समझ सकते हैं सकते हैं, ठीक है। अब solution कई टाइप के हो सकते हैं। अब हो सकता है कि सॉलिड लिक्विड मिला हो, लिक्विड लिक्विड मिला हो, या फिर आप कह सकते हो कि गैसेस गैसेस मिले हैं, या फिर इनका अलग अलग कॉम्बिनेशन, सॉलिड को गैस से मिला दो, लिक्विड को गैस से मिला दो, ठीक है, अलग अलग तरीके की चीज़ें हो सकती हैं। तो इस इन कॉम्बिनेशन को हम आगे बढ़ते हैं, फिलहाल आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम पढ़ते हैं एलॉय को। एलॉय क्या होता है कि alloy are the mixture of two or more metal और metal and non metal and can not be separated into their component by physical method.
एलॉय क्या होता है कि आप समझिएगा, जैसे कि दो या दो से अधिक मेटल को अगर आपस में मिक्स कर दिया जाए तो जो चीज़ क्रिएट होती है, जो मैटर बनता है, उसका नाम हम रखते हैं mixture. ठीक है, जैसे आपने जस्ता का नाम सुना होगा, टी, टीना का नाम सुना होगा, टीन का नाम सुना होगा, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें mixture ही तो हैं, ठीक है, alloys ही तो हैं। अब एलॉय क्या होता है कि mixture बना, मिक्स किया, लेकिन उसको फिजिकल मेथड से अलग नहीं किया जा सकता। उनके कंपोनेंट्स को, मेटल के कंपोनेंट्स को अगर फिजिकल तरीके से अलग नहीं कर सकते तो उसको हम एलॉय के श्रेणी में रखते हैं। ठीक है, अब क्या होता है कि इसमें प्रॉपर्टी जो होती है वो आपकी एक नई प्रॉपर्टी होती है, means the property of its constituents and can have the variable compositions. For example, अब देखिए इसमें क्या होता है कि alloys में अगर प्रॉपर्टी देखा जाए तो प्रॉपर्टी जो है वो कुछ खास समझ में नहीं आती कि हाँ एलॉय, जैसे कि मान लीजिए दो चीज़ें आपने बनाई है तो जिस प्रपोर्शन में मिलाएँगे तो उस हिसाब से प्रॉपर्टी चेंज होती है। अगर ए और बी दो सब्सटेंस आप मिला रहे हो, ए का मात्रा ज़्यादा है, परसेंटेज ज़्यादा है, तो वो ज़्यादा इफेक्ट करेगा या फिर उसकी प्रॉपर्टी ज़्यादा आएगी। जैसे कि आपने लोहे में किसी और चीज़ को मिला दिया, मान लीजिए लोहे में एल्यूमिनियम को मिला दिया और लोहे की मात्रा ज़्यादा है तो लोहे की जितने भी करेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो ज़्यादा लोहे की तरफ आकर्षित रहेंगे। अब थोड़ी सी बात करते हैं, जैसे एग्जांपल ले लिया कि ब्रास, ब्रास के mixture में क्या क्या होता है। पहली बात तो कई बार एग्जामिनेशन में यही पूछता है कि ब्रास जो है वो किन किन चीज़ों का mixture है। तो थर्टी परसेंट जिंक और सेवेंटी परसेंट कॉपर जो है, इन दोनों से मिल करके आपका ब्रास बनता है। तो जाहिर सी बात है कि इसमें कॉपर के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो ज़्यादा रहेंगे। तो alloys की बात भी हमने यहाँ पे कर ली। अब एक एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको solution समझाता हूँ, ठीक है, solution को समझिएगा। पहला एग्जाम्पल है कि अगर मान लीजिए शुगर वाटर है, चीनी को पानी में हमने घोल दिया तो ये भी एक तरह का लिक्विड solution है। दूसरा मैंने एग्जाम्पल आप एग्जाम्पल देना चाह रहा हूँ कि अगर solution हम बनाएँ आयोडीन और अल्कोहल को, तो इसको कहते हैं टिंचर ऑफ आयोडीन, ठीक है। और ये आयोडीन सॉलिड में लेते हैं जिसको हम सल्यूट के तौर पे जानते हैं, और अल्कोहल को हम लिक्विड के तौर पे जानते हैं जिसको सॉल्वेंट कहते हैं। अब यहाँ पे एक नई चीज़ मिली कि solution में दो कंपोनेंट होता है, एक होता है सॉल्यूट, एक होता है सॉल्वेंट। सॉल्यूट वो होता है जो कम मात्रा में होता है, सॉल्वेंट वो होता है जो ज़्यादा मात्रा में होता है। आयोडीन अगर अल्कोहल में थोड़ी सी मात्रा में है तो आयोडीन यहाँ पे सॉल्वेंट सॉल्यूट हुआ, और सॉल्वेंट कौन हुआ? अल्कोहल, क्योंकि अल्कोहल की मात्रा ज़्यादा है। अगर पार्ट थर्ड की बात करें तो एयरेटेड ड्रिंक्स जो होते हैं, जैसे कि सोडा वाटर हो गया, आपने कई बार देखा होगा कि अगर आपने शिकंजी भी होगी तो उसमें आपने देखा होगा कि शिकंजी में पानी मिलाने के बाद उसमें जैसे ही नमक डाल डाला जाता है तो नमक डाल के तुरंत पीने को बोला जाता है, क्योंकि उसमें से झाग निकलने लगता है। तो ये हो गया एयरेटेड, क्योंकि उसमें एयर बबल्स निकलते हैं, ठीक है, mixture होने के बाद एयर बबल्स, ऑक्सीजन निकलता है। इन सारी चीज़ों से डेली लाइफ से आप समझ सकते हैं। अब जैसे एयर हो गया, हवा हो गया, वो इसको हिंदी में, शुद्ध हिंदी में वायु कहते हैं। तो वायु का जो mixture होता है वो गैस प्लस गैस का mixture होता है। मतलब इसमें जैसे आप जानते हो कि हवा में ऑक्सीजन की मात्रा आपकी पाई जाती है लगभग इक्कीस परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पाई जाती है, नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। तो इन सारी चीज़ों को गैसेस गैसेस का जो एक कॉम्बिनेशन बनता है उसको हम mixture के तौर पर जानते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन 78 परसेंट होता है, ऑक्सीजन 21 परसेंट होता है, और थोड़े थोड़े पार्टिकल में आपके आर्गन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। अब बात करते हैं कि प्रॉपर्टीज़ ऑफ solution की। solution की प्रॉपर्टी क्या होती है उसको समझते हैं। A solution is a homogeneous mixture. कोई भी solution होमोजेनियस mixture होता है।
The particle of solutions are smaller than one nanometre. अब देखिए कोई भी solution आपका होमोजीनियस mixture कब होता है, तो जब कोई solution दस के खाते माइनस नौ मीटर के डाया वाला कोई भी पार्टिकल उससे छोटा हो जाए तो उस solution को होमोजीनियस mixture कहते हैं, और उससे बड़ा हो जाए तो उसकी कंडीशंस अलग हैं। So they can not be seen by the naked eyes, वो आपका स्पष्ट आंखों से दिखाई नहीं देती। अगर ह्यूमन आइज से देखा जाएगा तो उसमें पता नहीं चलेगा कि उसमें कोई और चीज़ डाली है क्या। नमक वाला पानी क्या आप देख के बता सकते हो कि हाँ इसमें नमक डाला हुआ है? नहीं बता सकते। तो कुछ वही होमोजेनियस mixture का एग्जाम्पल है, क्योंकि इनका जो पार्टिकल साइज होता है वो काफ़ी कम होता है। इनको लाइट बीम के स्कैटरिंग के थ्रू इस सॉल्यूशंस को हम क्या कहते हैं, विजिबल करके देख पाते हैं, ठीक है। अब जो सॉल्यूट पार्टिकल होता है can not be separated from the mixture by the process of filtration. अब फिल्टर प्रोसेस के द्वारा हम सॉल्यूट सॉल्यूट जो होता है उसको हम हटा नहीं सकते होमोजेनियस मिक्सचर्स में, ठीक है। होमोजेनियस मिक्सचर्स में जैसे मान लीजिए कि अब नमक पानी है, उसको कोई किसी फिल्टर पेपर से अलग कर सकते हो, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। ये सब तरीका होता है जिससे कि आप समझ सकते हो कि कैसे होमोजेनियस मिक्सचर्स को हेट्रोजेनियस मिक्सचर से अलग करके प्रॉपर्टी के तौर पर समझ सकते हैं। अब थोड़ी सी बात करते हैं कि कितने तरह के एग्जाम्पल होते हैं, या फिर आप जो मेडिसिन वगैरह लेते हो, जैसे सिरप लेते हो तो सिरप वगैरह में लिखा रहता है, उसमें जो फार्मूला यूज किया जाता है वो आपका सॉल्यूट और सॉल्वेंट का फार्मूला होता है, क्योंकि कोई भी दवा जो बनती है वो एक चीज़ से नहीं बनती, उसमें तीन चार चीज़ें मिलानी पड़ती हैं, तो उनके कंटेंट अलग अलग होते हैं। जब दवा का आप कभी भी मेडिसिन लो ना तो उसमें देखो तो उसमें पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा रहता है। तो अब जैसे इसमें देखिएगा कि इसको अलग अलग तरीके से हम क्या करते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं कंसंट्रेशन ऑफ solution को। जैसे पहला है mass by mass percentage of solution, ठीक है, मास अपॉन मास, मतलब कि अब जैसे कोई दवा आप बना रहे हो उसमें एलोवेरा लग रहा है और कोई भी दूसरा पार्टिकल लग रहा है, तो मान लीजिए एलोवेरा की मात्रा काफ़ी कम है और दूसरा पार्टिकल जो उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एलोवेरा और शुगर बना रहे हो तो उन दोनों को कॉम्बिनेशन से आपको कोई दवा बनानी है, तो छोटे वाले का mass mass of solute upon mass of solution into hundred कर दिया, मतलब कम पार्टिकल में जो है उसका भी मास ले लिया, ज़्यादा पार्टिकल में है उसका भी मास ले लिया और सौ से गुणा कर दिया, तो वो तुम्हारा क्या हो जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ solution को मास बाई मास परसेंटेज से निकालने का तरीका है। बाकी दो तरीके क्या होते हैं, mass by volume percent of solution, मतलब mass of mass of solute upon volume of solution, कहने का मतलब solution का वॉल्यूम ले लिया और जो सॉल्यूट मिलाया है उसका मास ले लिया, तो ये भी कई बार हम लोग पर्टिकुलर यूज़ करते हैं। तीसरा जो प्रोसेस है वॉल्यूम बाई वॉल्यूम, मतलब सॉल्यूट का वॉल्यूम और solution का वॉल्यूम इंटू हंड्रेड, ये तुम्हारा क्या हो गया कि volume by volume percentage of solution. तो इस तरीके से हमने इस वीडियो में इतने इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर की जो कि आपके कई बार क्लास नाइन्थ और टेंथ के मैथ्स science के ncert में देखने को मिलता है, और किसी भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड ये सारी चीज़ें जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो आपको क्लियर हो सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।